Hello and welcome back to my channel. जी तो स्टूडेंट्स और फ्रेंड्स, आप लोगों को ये मैं बताता चलूँ कि हम Python की नेक्स्ट क्लास में आ गए हैं। ये हमारी सिक्स क्लास होने जा रही है। इस क्लास के अंदर जो हम लोगों को मेन चीज़ें हैं वो Python की स्ट्रिंग है। ये एक नया टॉपिक है, इसको हमने आज स्टडी करना है। I can understand कि हम पिछले एक दो दिनों में हम क्लास नहीं ले सके थे। जो Strings हैं Python के अंदर उसको हम समझेंगे, उसके बाद हम थोड़ा सा Strings को PyCharm के ऊपर थोड़ा सा एक्सरसाइज भी करेंगे, लाइक इसको हम प्रैक्टिकली रन करके भी देखेंगे जो जो चीज़ें हम करेंगे। फिर उसके अलावा जो Strings के अंदर कुछ Functions रिलेट करते हैं वो भी हम आज के प्रोग्राम में करेंगे इंशाअल्लाह ताला आज की क्लास में। ठीक है, हम वक्त को ज़ाया किए बगैर फ़ौरन से पहले इंशाअल्लाह ताला हम इसको पीपीटी पे चलते हैं, पावर पॉइंट की पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के ऊपर चलते हैं और उसके ऊपर अपना वर्कआउट स्टार्ट करते हैं। जी फ्रेंड्स, तो हम पावर पॉइंट में आ चुके हैं। पावर पॉइंट में हम सबसे पहले जो Python Strings से रिलेटेड जो Python के अंदर Strings होती हैं वो क्या होती हैं वो हम थोड़ा सा समझेंगे। बहुत इजी सी चीज़ है। जो भी हम किसी भी सीक्वेंस में जो कैरेक्टर्स को हम किसी भी तरीके से किसी भी कैरेक्टर्स को एक सीक्वेंस के अंदर लिखते हैं जब, या उसको डिफ़ाइन करते हैं, उसको स्ट्रिंग कहते हैं। Strings को इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखा जाता है और इन्वर्टेड कॉमास वो सिंगल भी हो सकते हैं, वो डबल भी हो सकते हैं और वो triple इन्वर्टेड कॉमास भी हो सकते हैं। ठीक है, अब हम इनको समझते हैं कि ये सिंगल, डबल और triple इन्वर्टेड कॉमास क्यों होते हैं और इस क्यों ज़रूरी हैं, या कि ये Python इन तीनों को सपोर्ट करता है इसलिए ये हमने लिखे हैं। हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट पेज पे हम इस ये हम बेसिकली एक्सट्रैक्टिंग जो इंडिविजुअल कैरेक्टर्स हैं जो हमने पहले डिस्कस किया उसके बारे में एक दो कोड्स स्ट्रिंग से रिलेटेड देखेंगे और देन हम वी विल बी बैक। तो हम Python string को अब हम PyCharm पे देखते हैं कि हम इनको इन्वर्टेड कॉमास को सिंगल, डबल और triple कोट में क्यों लिखते हैं और इनकी क्या वजह हो सकती है और इसको हम कैसे PyCharm के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं। जी, ये PyCharm हमने खोल लिया है। PyCharm के तमाम हम इसको रिमूव कर देते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पे देखना चाह रहे हैं कि हम जो Strings बनाते हैं, Strings कोई भी हो सकती है। फर्स्ट करें हम एस टी आर वन, ये एक हमने एक स्ट्रिंग बनाई, इसके अंदर हमने मेंशन किया कि सिंगल इन्वर्टेड कॉमा के साथ माय नेम इज़ Kashif, ये एक हमने एक स्ट्रिंग बनाई। हम इसको जब प्रिंट आउट कराएंगे तो हम as it is print out करा सकते हैं, प्रिंट एस टी आर वन। ठीक हो गया।
ये देखें, हम इसको यहाँ पे रन करके देखेंगे। ये देखें, ये इसने एज इट इज़, हमने सिंगल इन्वर्टेड कोमा में इसको लिखा, इसने एज इट इज़ हमें रन करके दे दिया। अब हम इसको अगर डबल में लिखते हैं तो हम इसको डबल इन्वर्टेड कोमाज में भी लिख सकते हैं। ठीक है, ये हम इसको यहाँ पे रन करते हैं, रन होता है कि नहीं, जी हो गया, माय नेम सेम। अब जो triple इन्वर्टेड कोमा है हम इसमें भी लिख सकते हैं, और triple इन्वर्टेड कोमाज में हम लिखने की एक ख़ास वजह ये है, वो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि हम इसको डिफरेंट लाइंस में भी लिख सकते हैं, लाइक एक कोमा दो तीन कोमे हम माई लेजर लाइन में लेंगे नेम, इसको नेक्स्ट लाइन में ले गए और इसको हमने थ्री इन्वर्टेड कोमा से क्लोज भी कर दिया। ठीक है, अब हमने ये एक स्ट्रिंग मुकम्मल कर ली है। अब इसको हम रन करके देखते हैं। ये देखिए, हम जैसे इसको हमने लाइंस डिफरेंट लाइंस में लिखा, इसने इसको यहाँ पे हमें रन करके दिखा दिया। ये एक नॉर्मल Strings हैं, इसको हम सिंगल कोमास में भी लिख सकते हैं, डबल कोमा से भी लिख सकते हैं और triple कोमा से भी डिस्प्ले करा सकते हैं। ठीक है, हम दोबारा अपनी पावर पॉइंट स्लाइड शो में जाते हैं। तो जी हम यहाँ पे देख रहे थे। अब हम नेक्स्ट पेज पे जाते हैं। यहाँ से यहाँ पे हम Python Strings जो हैं वो कौन कौन सी हो सकती हैं। ठीक है, Python string में हम क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, हम किस तरीके से कौन कौन से कोड हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं। बहुत बेतहाशा कोड हैं, हम कुछ कोड जो हैं उसको हम यहाँ पे स्टडी करेंगे, जिसमें सबसे पहले एक्सट्रैक्टिंग इंडिविजुअल करेक्टर, किसी भी कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो है ये हम स्ट्रिंग यूज़ कर सकते हैं। वो क्या है, वो कोड क्या है, वो देखिए, ये हमने स्क्रीनशॉट कुछ लिए हुए हैं। Hello World का स्क्रीनशॉट है। माई स्ट्रिंग के नाम से एक हमने एक स्ट्रिंग बनाई है जिसका नाम है माई नेम इज़ काशिफ, जिस, जिसके जो पैरामीटर्स ये हैं माई नेम इज़ काशिफ। ठीक है, इसको हम प्रिंट माई स्ट्रिंग, जब हम इसको नाइन कोटेड करेंगे, कोट में नाइन मेंशन करेंगे, दैट्स मीन कि ये नाइन नंबर वाले करेक्टर को डिस्प्ले करा देगा। ठीक है, ये हम यहाँ पे इसको एक्सट्रैक्ट कर देगा, सॉरी हमें ये बताएगा, सॉरी हमने ये एक्सट्रैक्ट मेंशन किया तो ये हमें नाइन नंबर करेक्टर एक्सट्रैक्ट करके दिखा देगा। हम फ़ौरन पाईचार्म पे आते हैं और इसको हम देख लेते हैं, एस टी आर वन ही कर लेते हैं, is equal to my name is Kashif. ठीक है, अब हम इसी स्ट्रिंग को हम एक्सट्रैक्ट करवा लेते हैं, प्रिंट S S T R print S T R one, कोई भी हम यहाँ पे कैरेक्टर ले सकते हैं, लाइक फोर कैरेक्टर नंबर फोर को ये एक्सट्रैक्ट करा के हमें दे दे। हम इसको रन करते हैं, ये देखिए कैरेक्टर नंबर फोर जो है वो ए है। कैसे पता चलेगा? One two zero one two three four, ठीक है। जब भी Python स्टार्ट करेगा काउंटिंग तो वो ज़ीरो से स्टार्ट करेगा, then zero one two three four, four number पे ए आ रहा है इसलिए उसने एक्सट्रैक्ट करा के ए, ए एक्सट्रैक्ट करा दिया। हम इसी तरीके से पावर पॉइंट के मुताबिक हम लाइक हमने अगर फ़र्ज़ करें हमने नेम, नेम को एक्सट्रैक्ट करना है तो हम क्या करेंगे, वन टू थ्री, नेम फोर पे है तो हम four colon one four five six seven eight, हम एट मेंशन करेंगे। देखिए हमें वो क्या एक्सट्रैक्ट करके देता है, एम। यहाँ से हम थ्री अगर लिखेंगे तो पूरा नेम वो एक्सट्रैक्ट करके दे देगा। ये देखिए पाईचार्म को बताएंगे और पाईचार्म जी। तो आपने देखा कि हमने किस तरीके से किसी भी string के अंदर से जो पैरामीटर्स हैं उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। पहले वो हमें उसने पैरामीटर्स कोई भी एक्सट्रैक्ट करके दे दिया था, अब हमने कहा है कि हमें इन बिटवीन इस नंबर से लेके इस नंबर तक हमें पैरामीटर एक्सट्रैक्ट करा करके दें, तो वो हमें पाईचार्म ने इसको एक्सट्रैक्ट करके दिया। ठीक है, अब हम इसके अंदर एक चीज़ और कर सकते हैं। हम पहले अपनी स्क्रीन पे चले जाएं। इसमें आ, हाँ, इसमें लास्ट कैरेक्टर को find करने के लिए, लास्ट कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, लास्ट कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपको माइनस वन में लिखना होता है, तो वो आपको लास्ट कैरेक्टर एक्सट्रैक्ट कर देता है। Let's see कि हमें वो करके देता है कि नहीं। ये देखिए काशिफ का एफ लास्ट कैरेक्टर है वो उसने हमें एक्सट्रैक्ट करके दिया। ठीक है, ये Extraction, Extraction of the string कहलाएगा। ये हमने जो कि पढ़ा कि इंडिविजुअल कैरेक्टर को किस तरीके से हम निकाल सकते हैं string में से। ठीक है, ये इसकी कमांड्स हैं, इसके कोड्स हैं, इसको हमने इस तरीके से पढ़ लिया। नेक्स्ट पेज पे हम जाते हैं। हम किसी भी string को डायरेक्टली एक ही कमांड देकर upper case में कन्वर्ट कर सकते हैं। किसी भी string को डायरेक्टली एक ही कमांड देकर lower case में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, और किसी भी string को हम उसकी जो जितने भी उसकी लेंथ है, जितने भी उसके करेक्टर्स हैं, उसके उस लेंथ को हम काउंट कर सकते हैं, ठीक है। इसकी भी एक्सपेरिमेंट हम फ़ौरन जाके पाईचार्म पे करते हैं ताकि हमें थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो जाए। लाइक हमने एक स्ट्रिंग बना के रखी हुई है, सॉरी बैक कर लूँ मैं, हमें एक ये हमने एक स्ट्रिंग बना के रखी हुई है already, my name is Kashif. हम अगर इसकी लेंथ के लिए जाते हैं, जैसा कि हमने देखें एलईडी, हमने लेंथ पे पढ़ा था कि माई स्ट्रिंग की लेंथ से पहले चले हम upper case पे जाते हैं कि माई स्ट्रिंग और डॉट upper case हो। हम यहाँ पे देखें माई स्ट्रिंग, जो भी स्ट्रिंग आप यहाँ पे डिफाइन करेंगे वो मेंशन करनी पड़ेगी। उसके बाद आपने डॉट अपर, देन यहाँ पे आपने पैरेंथेसिस को एम्प्टी पैरेंथेसिस रखना है ताकि वो उसकी अंडरस्टैंडिंग हो कि वो हम उसने डिस्प्ले क्या करना है, ठीक है। ये देखें मैंने यहाँ पे कोट में जो एक स्ट्रिंग बनाई हुई है वो स्मॉल लेटर में बनाई हुई है, उसने माय नेम इज़ Kashif को कैपिटल लेटर में कर दिया, अप, upper case में कर दिया, कैपिटल लेटर में कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से हम फ़र्ज़ करें यहाँ पे हम नेम कैपिटल लिख देते हैं और स्ट्रिंग को हम lower case में करते हैं। lower case में किया हमने स्ट्रिंग को, तो देखें उसने, हमने नेम को कैपिटल लिखा हुआ है यहाँ पे, लेकिन उसने हमें lower case में ऑल कैरेक्टर्स को lower case में कर दिया। इसी तरीके से हमने लेंथ काउंट से रिलेटेड पढ़ा था कि उसकी लेंथ को हम काउंट कर सकते हैं, ठीक है। वो लेंथ काउंट किस तरीके से कर सकते हैं वो आप देखें, ये हमने लेंथ काउंट के एक्सपेरिमेंट लाइक एक हमने स्क्रीनशॉट भी डाला हुआ है। तो हमने सिर्फ सिंपल हमने लेंथ काउंटिंग len का कोड है वो मेंशन करना है। इसमें पैरेंथेसिस एम्प्टी वाले नहीं आएंगे, जस्ट आपने len लिखना है, then it will be something like this जी। तो किसी भी आ, किसी भी स्ट्रिंग की लेंथ को कंट्रोल लेंथ को काउंट करने के लिए हम len और देन हम str जो स्ट्रिंग है उसका वो मेंशन कर देंगे, तो वो स्ट्रिंग को काउंट करके हमें बता देगा। देखिए ये देखिए जैसे कि 17 कैरेक्टर हैं माय नेम इज़ Kashif में, उसने len की कमांड len लेंथ len जो है लेंथ से निकला है, लेंथ स्ट्रिंग वन जो हमने डिफाइन की हुई है, ठीक है। यहाँ पे हम कोई कोई भी नेम दे सकते हैं स्ट्रिंग को, तो वो हम इससे हम प्रिंट करवा सकते हैं जी। तो हम पावर पॉइंट की नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। यहाँ पे हम हम किसी भी स्ट्रिंग को रिप्लेस कर सकते हैं, किसी भी स्ट्रिंग के अंदर से सब स्ट्रिंग को, सब स्ट्रिंग उसकी किसी भी कैरेक्टर की बात कर रहा है, हम रिप्लेस भी कर सकते हैं, किसी आ, किसी वर्ड को भी रिप्लेस कर सकते हैं। और ये इसको भी हम यहाँ पे एक दफ़ा पाईचार्म में जाके इसको भी एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं।
Replace करने के लिए जैसा कि मैं आपको एक दफ़ा थोड़ा सा यहाँ पे बता दूँ कि replacing and number of occurrence of sub, like हमारे पास कितनी दफ़ा जो करेक्टर है उस वो डिस्प्ले मतलब string में लिखा हुआ गया है, कितनी दफ़ा आ, आ रहा है उसकी count, उसको भी ये count करके हमें दे देगा पाईचार्म। देखिए हम यहाँ पे जो कमांड लगाएंगे string में, वो पहले तो हम एक, एक दफ़ा एक लेटर को replace करके लगा लेते हैं, फिर उसके बाद हम इसकी काउंटिंग भी कर लेते हैं जी। तो हम यहाँ पे किस तरह लिखेंगे, print T R one dot R E replace, ठीक है। ये हमने कमांड बना ली कि string में जो लिखा हुआ है उसको replace करे। अब हमने मेंशन करना है, पहले कॉमा में डालेंगे जिसको हमने replace करना है। फ़र्ज़ करें हम एक दफ़ा जो वर्ड यूज़ हो रहा है हम वो मेंशन करते हैं यहाँ पे के, के, के को replace करते हैं ए कैपिटल डाल दिया हमने। ये देखिए ऑटोमेटिकली पाईचार्म हमें बता रहा है कि ये ओल्ड के है और न्यू ए है। हम इसको रन करते हैं, ये देखिए यहाँ पे उसने my name is Ashif, के को हटा के ए डाल दिया, जो कि इसने के से ए को replace कर दिया। ये हमने एक कमांड थी। हम दूसरी हमारे हमारे पास हमने क्या कमांड पढ़ी कि नंबर ऑफ अकरेंस कि कितनी दफ़ा ये आया है, हम ये भी इसमें से निकाल सकते हैं। इसको count का जस्ट फॉर्म है जी। तो हम नंबर ऑफ पाईचार्म में हम नंबर ऑफ अकरेंस को किस तरीके से लिखेंगे, यहाँ पे हम इसको नंबर ऑफ अकरेंस को इसको थ्री टाइम कर देते हैं और काशिफ को टू टाइम कर देते हैं ताकि उसके लिए आसानी हो। S T R one dot count, just यहाँ पे हमने count मेंशन करना है और उसके इन बिटवीन हमने ये चीज़ मेंशन करनी है कि हम किस किस किसको count करना है। लाइक is को एग्जाम्पल के तौर पे इस को हमें count करके वो दे। ये देखिए इस थ्री टाइम आया, ये जैसा कि हमने मेंशन किया था इस थ्री टाइम आ गया, इजीली इसने मेंशन कर दिया। अगर हम यहाँ पे काशिफ कर देते हैं, इस काशिफ को हमने टू टाइम मेंशन किया था, यहाँ पे उसने काशिफ को टू टाइम अकरेंस उसकी बता दी कि ये पूरी की पूरी string के अंदर काशिफ टू टाइम occur हुआ। इसको हमने इसी तरह इसकी हमने कमांड दी थी और रिकॉर्ड किया था तो वो हमें बता रहा था कि इस थ्री टाइम occur हुआ, जैसा कि हम इसको कर चुके हैं। मैं एक दफ़ा फिर आपको करता हूँ, इस किया और हम इसको कोड को रन करेंगे।
ये देखें थ्री टाइम इसने हमें बता दिया। ठीक हो गया। नेक्स्ट पेज पे हम देखते हैं कि क्या है। Python Strings Functions में एक जो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है वो ये है कि सब स्ट्रिंग की हम वैल्यू, index वैल्यू भी बता सकते हैं। index वैल्यू क्या है वो इस तरीके से हम बताएंगे। लाइक ये माई स्ट्रिंग है, my string my name is Kashif है। अब हमने अगर काशिफ की index वैल्यू बतानी है कि ये किस नंबर पे मौजूद है, तो हम जस्ट एक कमांड देंगे print my string dot index, और एज इट जिस तरह के आपके सामने आ रही है। इसको हम एक दफ़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं पाईचार्म पे। जी फ्रेंड्स, तो पाईचार्म के अंदर हम index को किस तरीके से, index की वैल्यू को कोड कर सकेंगे, किस तरीके से हम निकालेंगे, प्रिंट करेंगे। index वैल्यू हमने किसी की निकालनी है, लाइक हमने फ़र्ज़ करें स्ट्रिंग के अंदर जो वर्ड है डॉट index की हम पहले कमांड देंगे, देन हम जो वर्ड है लाइक इज़ की हम अगर index निकालते हैं तो इज़ किस index पे मौजूद है, तो हम इसको इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखेंगे। तो और हम जब प्रिंट रन करेंगे तो देखें हम ये बताएगा कि इज़ एट्थ नंबर पर है, one two three four five six seven eight, eighth number पे जीरो से स्टार्ट, जीरो वन टू, यहाँ पे एट्थ नंबर पे इज स्टार्ट हो रहा है। इज एट्थ जो वैल्यू है वो एट्थ है, यानी कि इसकी जो स्ट्रिंग की वैल्यू है इज की वो एट है, ये सब जब सब स्ट्रिंग है। इसी तरीके से हम स्प्लिटिंग अ स्ट्रिंग, हम किसी भी स्ट्रिंग को split भी कर सकते हैं, कॉमास के अंदर split कर सकते हैं। ये भी बहुत ईजी है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। फ़र्ज़ करें हम यहाँ पे दो तीन चीज़ें लिख देते हैं, फ़र्ज़ करें इसके बाद कॉमा डाल देते हैं और यहाँ पे split. अब यहाँ पे split के करने के लिए हमें इन्वर्टेड कॉमास के अंदर फ़र्ज़ करें हम लिखते हैं कॉमा, कॉमा सेपरेटेड कर लेते हैं हम इसको कि जो जहाँ जहाँ कॉमा है वो वहाँ से सेपरेट कर दें। सिंपल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर हमने कॉमा डाल दिया। ये देखें string split inverted comma and यहाँ पे हमें एक ब्रैकेट और लगाना है। ये देखिए माय नेम को उसने अलहदा कर दिया, इसको अलहदा कर दिया, काशिफ को अलहदा कर दिया, इन तीनों को अलहदा अलहदा मेंशन कर दिया। जहाँ जहाँ हमने कोमा मेंशन किया हुआ था उसने उसको सेपरेट कर दिया। इसी तरीके से हम यहाँ पे split कर सकते, इज अगर मेंशन करते हैं तो देखें हमें कमांड में वो इसको बीच में से split ही कर दिया उसने। देख सकती हैं आप लोग, my name is is not there. Like अगर हम इसमें यहाँ पे काशिफ मेंशन करते हैं देन देखें आप, यू कैन अंडरस्टैंड कि उसको एम्प्टी कर दिया है काशिफ को। ठीक हो गया। इस तरीके से हम इसको आगे कर सकते हैं। ठीक है, ये था जी आज का हमारा लेक्चर जिसमें हमने Strings को समझने की कोशिश की कि string बेसिकली जो Python के अंदर string है उसका क्या रोल है और उसको हम किस तरीके से कोड कर सकते हैं। होपफुली कि आप लोगों को आज का लेक्चर काफ़ी अंडरस्टैंडेबल रहा होगा और आपकी अंडरस्टैंडिंग काफ़ी मजबूत होती जा रही है। अब हम एडवांस लेवल के ऊपर जा रहे हैं, हम आगे से चीज़ों को कुछ बेहतर और कुछ एडवांस लेवल पे करने जा रहे हैं, ठीक है। और इंशाल्लाह हो सकता है कि नेक्स्ट क्लास में हम अपना एक क्विज़ रखें जो कि वीडियो क्विज़ होगा। आप लोगों को कमेंट्स में इसके आंसरिंग करनी पड़ेगी और उसकी डिस्क्रिप्शन में मैं एक, एक दफ़ा तमाम के तमाम आंसर मेंशन कर दूंगा। होपफुली कि मैं इस क्विज़ को ऑनलाइन कर सकूँगा इंशाल्लाह। Thank you very much. अपना ख्याल रखिए, मेरे चैनल को भी याद रखिए और सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। Thank you very much, have a nice day.